ओम सिरी गनेश आयनमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 14 सितंबर गुरुवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन में इस रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो परिवार से आज अच्छे संबंद होने की संभावना बन रही है घरिलू छेत्रों में आज आपको विकास देखने को मिल सकता है तता घर परिवार में सब के साथ आपसी समंजस बहतर होने की संभावना बन रही है आपके द्वारा किये गए कारों से आज आपको अच्छी सफलता तथा परिवार में आपका सम्मान प्राप्त हो सकता है आज आप सब के प्रती आस्था रखने के साथ साथ सब का सयोग करने की कोशिस करें दोस्तों साथिसाथ आज आप बाहर की गती विदियों पर अपना ध्यान अधिक केंद रित करें तथा आयोजनावद तरीके से अपने कारों को संपन करें आपको अपने प्रेतनों में सफलता अच्छी प्राप्त होगी तथा आए के साधन भी आपके लिए काफी मजबूत होंगे प्रॉपर्टी संबंदित किसी प्रिकार का कार्य करने के लिए आज का दिन उत्तम है घर के रख रखाव संबंदित आज सौपिंग भी हो सकती है आज कल आप अपनी दिन चरिया में जो परिवर्तन ला रहे हैं उससे आपके स्वास्त तथा पर्सनल्टी में बहुत अच्छा सुधार आएगा घर के नवीनी करण या सुधार जैसी योजनाएं आज बनेंगी आज किसी वास्तु विद के साथ अवस्य विचार विमर्स करें साथी प्रते कार्य को करने से पहले बजट बनाना आपके लिए अतियावशक है आज दूसरों के काम में अधिक ध्यान देने के अपेक्छा अपने व्यक्तिकत कारों पर अधिक ध्यान केंदरित करें बच्चों की तरफ से चली आरही समस्या का आज हल मिलने से राहत भरी इस्तिती रहेगी धर्म कर्म तथा समाज से भी संस्थाओं में आज आपकी विसेश रूची रहेगी इसकी वज़े से आप सम्मानित भी होंगे विध्यारतियों को भी पिछले कुछ समय से चली आरे परिसानियों से राहत मिलेगी बुजरुगों का सम्मान वे आदर आप अवश्य बना कर रख जिससे घर में शकारतमक उरजा का वास होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आप के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों आज जादा से जादा विवादों से दूर रहने का आप प्रियत्न करें सावधानी रखते हुएं किसी भी कार को करें अपने आप पर भरोसा क करते हुएं आर्थिक लेंदेन में सावधानी रखें कभी कभी आपकी लापरभाई की वज़े से कुछ उपलब्दियां हाथ से निकल सकती हैं जिसकी वज़े से स्वभाब में भी एकरण ही गुस्सा वे चिर्चना पन रह सकता है अपना आत्मविश्वास उरजा बनाकर रखना जरूरी है साते साथ विध्यारतियों का भी ध्यान अपनी पढ़ाई पर केंदरित नहीं हो पाएगा जिसकी वज़े से दिक्कतें आ सकती हैं कोई पुरानी नकार अत्मक बात दोबारा उठने से नजदी की रिस्तिदारों के साथ संबंद खराब होने की आशंका भ प्रॉपर्टी के चक्कर में किसी नजदी की रिस्तिदार अत्मा भाई के साथ कोई कहा सुनी होनी की भी आज आसंका है थोड़ा सावधान रहें साथी साथ कोई भी उपलब्दी आज मिलने पर तुरंत ही उस कार्रे को करें जादा सोच विचार करने से समय हाथ से निकल सक साथ ही किसी अंजान व्यक्ति की बातों में आकर आज आप अपना नुकसान कर सकते हैं थोड़ा सावध्यान रहें दोस्तों ध्यान रहें कि आज घर्चों की भी अधिकता रहेगी साथी साथ किसी पडोसी के साथ ही इसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती हैं करूद की आपके और आपके परिवार के लिए नुकसान दायक साबित हो सकती हैं जिससे घर का माहूल भी नकारात्मक हो सकता हैं थोड़ा सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आज प्रेम संबंदों को लेकर कुछ नया हैं दोस्तो साथी साथ आपके कारों में जीवन साथी का सयोग आपके लिए लाबदायक रहेगा तथा आपके संबंदों में मधूरता रहेगी घर का वातावरन संतुलित बनाए रखने के लिए आपको अपने वेवार में संतुलन बनाकर रखना अतियावशक हैं दोस्तो विस्तता के बापजूद कुछ समय परिवार वालों के साथ मनोरंजन वे आमोद प्रमोद में व्यतित करें इस से सभी को प्रसंद ता मिलेगी दोस्तो बात कर लेते हैं अज आपका वेवशाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तो कारे छित्र में आज आपको सफलता मिलेगी और कारोबार विस्तार की आज आप नई योजनाएं बनाएंगे प्रॉपर्टी में भी आज आप निवेस कर सकते हैं जो भविश्य के लिए आपके लिए काफी लाबदायक रहेगा दोस्तो साति सात कारे छित्र में सहयोगियों और कर्मचारियों पर अधिक विश्वास ना करके सभी निर्णे आप स्वैम ही लें क्योंकि किसी अन्य की सला आपके लिए नुकसान का कारण बन सकती है ववश्यक छित्र में सभी काम आज सुचारों रूप से चलते रहेंगे जिसकी वज़े से आप अपने लिए कुछ समय भी निकाल पाएंगे साति सात नोकरी पेसा वाले व्यक्तियों का भी आज कोई टारगेट हांसिल हो सकता है जिसकी वज़े से आपका बौस या उच अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं दोस्तों आज स्वास्थ को लेकर आपके लिए इस्तितियां काफी सामान ने रहने वाली हैं आज किसी तरह की कोई स्वास्थ सम्मंदित समस्या उत्पन होनी की कोई संभावना नही हैं आज आपका स्वास्त बहुत अच्छा रहेगा जिसके वज़े से आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफी उरजावान महसूस करेंगे दोस्तों साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाय क्या है दोस्तों आज आप इश्णान आदी से निर्वत्र होने के बाद गुरू से जुड़ी पीली वस्तुएं जैसे हल्दी पीले वस्त्र चना पीले फल आदी अपने स्रद्ध के नुसार अपने सामर्थ के दोस्तों बात करने मात्र से ही भगवान श्रीहरी विश्णु जी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाने चल रही हैं समस्त परिशाने का अंत्र करेंगे और आपको इस प्रिकार दान करने से जल्द ही करना ना भूलें धन्यवाद